हेलो स्टुडेंट्स आप सब कैसे हैं होब सभी सही होंगे आज हम राजस्थान बोल्ड से आर बीएस्टी से क्लास टेंथ का चैप्टर वन भोजन है मानोस्वास्त के कुछ मर्टी चुए इस कोश्चन आंसर लेंगे जो यह फर्स पार्ट है तो इसको आज समझेंगे और य हिंदी में बोलें बहुच अनात्मक प्रेश्ण और इंग्लिश में मर्टी च्वाइस कोश्चन तो दोनों यहां पे स्क्रीन पे लिखा हुआ है वह आप देख सकते हैं स्क्रीन पे दोनों ही इंग्लिश माध्यम से इंग्लिश मीडियम से भी हिंदी मीडियम से भी तो मैं दोनों ही बोलूंगी I will speak Indian English and this is a very important question answer बहुत ही महत्यपूर question answer है पहला question हम लेते हैं नारू रोग का रोगजनक क्या होता है फर्स्ट का जीवाणू, जीवाणू, क्रीमी, विशाणू या प्रोटो जुआ तो यहां answer होगा creamy खा पे हम लगाएंगे टिक, answer होगा creamy इंग्लिश में देख लेते हैं नारू is a cause by which of bacteria, worms, virus and protozoa तो यहां this is a B option is correct answer, worms तो नारू रोग का जो रोगजनक होता है वो creamy होता है और नारू is caused by which of worms second question हम लेते हैं, स्वास्थ सरीर का समान रख्तचाप क्या होता है स्वास्थ सरीर का जो समान रख्तचाप होता है वो 120 by 30 here English is what is the normal blood pressure in a healthy individuals 120 and 80 ओके आप अपनी screen पर देख सकते हैं 120 and 80 by 80 and third question हम third question लेते हैं तमबाकू किस कुल का पादब है? solvacy, lilyacy, solenacy, phabacy solenacy तमबाकू किस कुल का पादब है? solenacy and tobacco belongs to which family of plants? solenacy here this is the English word solenacy okay so let's revise नारू रोग का रोग जनक है creamy खा option जिवानू, क्रीमी, विशानू, प्रोटो जिवा तो यहां हम क्रीमी पे टिक लगाएंगे स्वस्त शरीर का तन समानी रख्त चाप होता है 120 by 80 इंग्लिश में देखते हैं what is the normal blood pressure in a healthy individual 120 by 80 okay and first question नारू is caused by bacteria, worms, virus and protozoa okay and third question we will take third question हम लेंगे तमबाकू किस कुल का पादब है? solenacy, lilyacy solivacy, sorry solivacy, lilyacy, solenacy and febacy this is a four option so correct answer is solenacy okay and here this is the English way of English the tobacco belongs to which family of plant? malvacy, lilyacy, solenacy and febacy so correct answer is solenacy so we will end this video है यहां हम इस वीडियो को समाप करते हैं so please subscribe, like and more share and press red button and comment in box आप इस चैनल को subscribe करें, like करें, comment करें और बहुत share करें अपने राजस्थान students को यह हिंदी और इंग्लिश में दोनों में question answer है भी next series में अभी तुरन डाउनलोड कर रही हूं इसकी next series तो यह chapter 1 से आपका question answer था आपको आगे भी मिलेगा okay thank you very much आपको आपको पारागझता आपको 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 राजस्यात आपको एपको आपको आपको अभी मिलेगा झाल झाल